दोस्तो हमारे शनातन धर्म में पूजा पाठ और बांगलिक कार में बहुत सी अलग लग प्रकार के समागरी और फोलो का इस्तेमाल करते हैं दोस्तो इन्वे से एक है नारियल हिंदू धर्म में नारियल को पवित्र और बहुत ही महदपुन्णा माना जाता है दोस्तो ऐसा माना जाता है कि देवी दियोताओं को नारियल अरपित करने से वेक्ति की सभी कष्ट का नास होता है इसलिए हम कोई भी पूजा पाठ करें मांगलिक कारक करें उसमें नारियल का परोग जरूर करते हैं नायरियल को हमारे हिंदु धर्म में श्री फल बोला जाता है श्री अर्थाद लच्मी महिया जी का फल ऐसा माना जाता है सभी तरह के नायरियल में एक आक्षी नायरियल सबसे उत्तम और सबसे खास माना जाता है सबसे दूरलब माना जाता है तो इस बिड़ों को एक बार बस आपको शुरू से लेकर के आखरी तकी पूरा जरूर देखना है आज मैं आप लोगों को एक आख्छी नारियल सम्बंदी शंपून जानकारी बताऊंगा जो जानकारी आपके जीवन को आपके तक्दिर को चमका देगा आपके जीवन को बदल गर के रख देगा दोस्तों एक आख्छी नारियल को माता लच्मी का सरूप माना जाता है माना जाता है कि यह नारियल जिसके पास में होता है उसे जीवन में कभी भी आर्थिक दिक्कत नहीं होती जिसके घर में मंत्रसिद प्रान प्रतिष्ठित युक्ता जो एक आख्छी नारियल होते है उसक आक्षी नारियल रख करके उसकी पुजा करता है उसे जीवन में जितने भी स्मृद्धि चाहिए सब जीज प्राप्ता होता है उसके घर में कुबेर का खाजाना हमेशा भरा रहता है तो आई ये स्रीफल का स्वरूप जाने वाले जो एक आक्षी नारियल है इसके बारे में क कोमेंट बॉक्स में बिल्कुली पूछे आल लाइन आने पर हमारे दोरा ये हमारे टीम की दोरा बिल्कुली आपकी मदद की जाएगी हमारा एक ही मकसद है लोगों का ज्यादा से ज्यादा भला करना दोस्तों हम इस यूटूब चैनल से कमाया गया धिक्तर पैसे भी इनों देउताओं का वास माना जाता है नारेल में जो आप तीन नेत्रा देखते हैं उन्हें भगवन सीव के त्री नेत्रा माने जाते हैं नारेल में जो तीन त्री नेत्रा देखते हैं इसे ब्रंभा बिश्णु और महेश इनका प्रतिक माना जाता है धार्मिक तो आई इस बीड़ो में मैं आप लोगों को एक आक्षी नारियल के बहुत ही ज़्यादा दिब्य एवं चमतकारी को लाभ बता रहूं जो प्रतेक मुनुष्यों को अपने घर में एक आक्षी नारियल जरूर रखना चाहिए और जो लाभ आपको काफी प्रगति कराएंगे और आपके घर में धन, दौला, शुक, इस बीड़ी सब को बढ़ाने का कम करेंगे बिड़ो को आधे बीच में छोड़ करके नहीं जाना है अधूरे ग्यान हमेशा खतानाख शाबित होते हैं और कोभी जानकारी बेर्था नहीं होती अभी नहीं तो आज जानकारी बाद मे जिसमें तीन की जगह सिर्फ एक आँख दिखाई देता हैं इस नारियाल का हिंदू धर्म में विश्यस महत्वा इस्थान होता है इस नारियाल को मातालच्मी और भगवान विश्णुजी के सरूप माने जाते हैं तो ऐसा माना जाता है कि जिस किसी की घर में एक आक्षी न उस घर में कभी भी धन की कमी नहीं होता हिंदू धर्मा सास्तर को अरपित करने से जो भी देवी देउता कि घर में पूजन करें अगर उनको एक आक्षी नारियाल अरपित करते हैं तो इसे घर में सुख संपति और एस्वायर की प्रापती होता है वैक्ति को वेबसाई सफलता मिलती हैं। जाय कारे को बोलें तो उस कारे में 101% सफलता जरूर मिलती हैं जिस घर में पुजित एक आक्षी नारियल होता है अभी मंत्रीत मंत्रों से जो पुजित एक आक्षी नारियल होता है उस घर के सदसों पर किसी भी प्रकार का तंत्र मंत्रा तोने टोटके इत्यादी का भूत प्रेत इत्यादी बधाओं से भी मुक्ती मिलता है। दोस्तो ऐसा भी कहा जाता कि एक अक्षी नरियल पर चंदन, केसर, रोली इनका तिलक लगा करके अगर आप इंटर्विव के लिए जाएं तो उस इंटर्विव में आपको 101% सफलता जरूर मिलती हैं। अगर देख दिन विरोधी का नाम लेकर लाल कनेर का फूल एक अक्षी नरियल में आपको रखना हैं। प्राचिन ग्यान इस्टोर से एक आक्षी नारियल खर दी सकते हैं, जो कि हमने मंत्रों से अभी मंत्रीत करके रखें। प्राचिन ग्यान इस्टोर से एक आक्षी नारियल खर दी सकते हैं। प्राचिन ग्यान इस्टोर से एक आक्षी नारियल खर दी सकते हैं। एक बड़ और ध्यान से सुलिजे। एक आक्षी नारियल को सीध कर सकते हैं। अब वीडियो समाप्त करने से पहले इतना बताना चाहूँगा कि एक आक्षी नारियल की पहचान कैसे करें। यह ओरिजिनल एक आक्षी नारियल है यह फिर यह डूबलिकेट है। क्योंकि मार्केट में मिलावटी एक आक्षी नारियल बहुत ही बिकती है। अब हमारे दोवरा प्राप्त करेंगे एक आक्षी नारियल सूध होंगे, 100% हम सही समागरी देते हैं। मंत्रों से शिद केवे देते हैं। तो एक आक्षी नारियल की कुछ पहचान बता दू ताकि आब को खर देते समय सही समागरी का चुनाव करना है। तो समान नारियल की आक्रिती में तीन छिद्रा दिखाई देती हैं। ध्यान से सुनिए जो समान नारियल होता है इसके आकरिती में तीन छेद बने होते हैं जिनके दो आंख वा एक मुख कहा जाता है और दोस्तों जो मैं एक आक्छी नारियल बता रहूं जो कि आप नारियल नारमाल लेते तो इसमें तीन खड़ी रेखाएं होती हैं किन्तु एक तो यही है एक आक्छी नारियल की पहचान, कई जगा पर कई केस में ये भी देखा जाता कि आक्छी नारियल में एक ही छिद्रह होते हैं, और एक ही धारी होती है लेकिन अधिकतर जो एक आक्षी नरीयल मिलते उसमें दो छिद्र होते है वब दो आख होते हैं तो इसे एक आक्षी नरीयल कहा जाता है तो दोस्तो आज की आज जानकारी कैसा लग है में comment section में जरूर बताना और एक आक्षी नारेल को जब भी आप इस्थापित करना चाहते हैं तो आप इसे सुब मुहरता में अपने घर में हमारे दोरा मंगाते हैं या फिर इस्थापित करना चाहते हैं तो सुब दिन कहे गए हैं इस्थापित करने के लिए प्रत्थम सुब दिन है वह है दोस्तो पुनिमा के दिन दुटि सुब दिन कहे जाते हैं दोस्तो वह है एक दस इक दिन और तुटि सुब दिन कहे जाते हैं दोस्तो वह है जैसे कि होली है या फिर आप चाहें तो आप ज पूरे घर में उर्जा का संचार कर देगा आपके घर के वास्तु को मजबूत कर देगा और आपके घर में इस थायरुप से सूख सांती वैभाव इसम्रिदी सभी प्रकार के भौतिक सूखों की प्राप्ति होगा हम जल्ला जूरते हैं आप सभी से किसी नय और एक अच्छे जानकारी के साथ आज के लिए बस इतना है जानकारी धन्यवाद नमस्कार